नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश कुमार फिर से हाजिर हूं आपके साथ फिर एक नई कहानी के साथ। दोस्तों, आज की कहानी सावन का महीना और भोलेनाथ इन्हीं को समर्पित है। भगवान शिव की भक्ति के लिए सबसे उत्तम माने जाने वाले सावन के महीने में किस दिन किस विधि से जप तप और व्रत करने से बरसेगी महादेव की कृपा और क्या है उनकी पूजा का महा उपाय, यह जानने के लिए गौर से देखें इस वीडियो को। जो श्रोता, जो दर्शक पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं, उस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देवों के देव महादेव की साधना के लिए श्रावण मास को सबसे उत्तम माना गया है। यही कारण है कि भोले के भक्त पूरे साल इस पावन महीने के आने का इंतजार करते हैं। शिव की कृपा बरसाने वाला सावन इस साल 14 जुलाई 2022 से प्रारंभ होकर 12 अगस्त तक चलेगा। इस एक महीने में भगवान शंकर का आशीर्वाद पाने के लिए उनके भक्त तमाम तरह से उनकी पूजा पाठ, जप तप और व्रत करेंगे। कोई उन्हें दूध तो कोई उन्हें सिर्फ गंगा जल चढ़ाकर प्रसन्न करने का प्रयास करेगा। सावन के महीने में कब, किस दिन और किस विधि से पूजा करने पर मिलेगा शिव पूजा का पूरा फल, आइए इसे विस्तार से बताते हैं। भगवान शिव के प्रिय सावन महीने में प्रतिदिन सूर्योदय से पहले उठने का प्रयास करें और प्रतिदिन नहाने के पानी में थोड़ा सा गंगा जल डालकर स्नान करें। सावन के महीने में भगवान शिव की पूजा प्रदोष काल में ही करने का प्रयास करें, क्योंकि इस काल में पूजा करने पर देवों के देव महादेव शीघ्र ही प्रसन्न होकर मनचाहा आशीर्वाद देते हैं। श्रावण मास में शिव पूजा में गंगा जल के साथ महादेव को प्रिय लगने वाले शमी एवं बेलपत्र को जरूर चढ़ाएं। इन दोनों ही पत्र को हमेशा डंठल तोड़कर और उल्टा करके चढ़ाएं। सावन के महीने में भगवान शिव को दूध, दही, शहद इत्यादि अर्पित करने के बाद जल अवश्य चढ़ाएं। ध्यान रहे कि भगवान शिव को तांबे के लोटे से जल तो चढ़ाना चाहिए, लेकिन भूलकर भी तांबे के लोटे से दूध नहीं चढ़ाना चाहिए। अंत में सबसे खास बात यह कि भगवान शिव की सिर्फ आधी परिक्रमा करनी चाहिए और कभी भी भूलकर उनकी जलहरी को लांघनी नहीं चाहिए। जिस सावन के महीने में देवी सती ने अपने दूसरे जन्म में कठोर जप तप और व्रत करके देवों के देव महादेव को प्राप्त किया, उसमें पड़ने वाले सावन सोमवार को व्रत करते समय शिव पूजा से जुड़े हुए सभी नियमों का पालन अवश्य करना चाहिए। सबसे जरूरी बात यह है कि भगवान शिव की पूजा में गंगा जल का प्रयोग जरूर करें। मान्यता है कि भगवान शिव को सबसे प्रिय गंगा जल को अर्पित करने से शिव साधक को अश्वमेध यज्ञ के समान पुण्य मिलता है। श्रावण मास में महादेव के साथ माता पार्वती, गणपति, कार्तिकेय और नाग देवता की भी पूजा करना बिल्कुल ना भूलें।
सप्ताह के सातों दिनों में सोमवार का दिन भगवान शिव की पूजा के लिए समर्पित है। मान्यता है कि इस दिन औघड़दानी भगवान शिव की पूजा करने पर शिव की कृपा शीघ्र बरसती है। जब यह सोमवार भगवान शिव को सबसे प्रिय लगने वाले सावन के महीने में पड़ता है तो इस दिन की जाने वाली पूजा और व्रत का महत्व और ज्यादा बढ़ जाता है। आइए जानते हैं कि सावन के महीने में आखिर कब कब रखा जाएगा सोमवार का व्रत। पहला श्रावण सोमवार व्रत 18 जुलाई, दूसरा श्रावण सोमवार व्रत 25 जुलाई, तीसरा श्रावण सोमवार व्रत 1 अगस्त, चौथा श्रावण सोमवार व्रत 8 अगस्त और पांचवा और अंतिम श्रावण सोमवार व्रत 12 अगस्त को रखा जाएगा। सावन में हिंदू धर्म में भगवान शिव को भोलेनाथ कहा गया है, क्योंकि वे श्रद्धा और विश्वास के साथ पूजा करने पर शीघ्र ही प्रसन्न होकर अपने भक्तों की सभी मनोकामनाओं को पूरा करते हैं। तो आइए सावन के महीने में महादेव की पूजा से जुड़े सरल एवं प्रभावी उपायों के बारे में जानते हैं। पहला, सावन के महीने में धन की कामना से शिव की पूजा करने वाले भक्तों को पूरे मास स्फटिक के शिवलिंग की सफेद चंदन से पूजा करनी चाहिए। शिव पूजा के इस उपाय को करने पर महादेव के साथ मां लक्ष्मी की कृपा बरसती है। दूसरा, किसी भी कार्य विशेष में आ रही अड़चन को दूर करके उसमें मनचाही सफलता को पाने के लिए भोले भक्त को पूरे सावन के महीने में पारद शिवलिंग की पूजा करनी चाहिए। तीसरा, जिन लोगों का विवाह के बाद लंबा समय बीत जाने के बाद भी संतान का सुख नहीं मिल पाया है, उन्हें सावन के महीने में मक्खन का शिवलिंग बनाकर गंगा जल से अभिषेक करना चाहिए। मान्यता है कि श्रद्धा और विश्वास के साथ शिव की पूजा से जुड़े इस उपाय को शीघ्र ही उन्हें संतान का सुख प्राप्त होता है। चौथा, यदि आपको अब तक अपना भवन का सुख नहीं मिल पाया है या फिर आपकी पैतृक संपत्ति को पाने में बाधाएं आ रही है, तो सावन के महीने में शहद से शिवलिंग का विशेष पूजन करना चाहिए। यहाँ मैं एक चीज बता दूं कि यहाँ पे जो भी जानकारियां हमने दी है वो धार्मिक आस्था और लोक मान्यताओं पर आधारित है। इसका कोई भी वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है। इसे सामान्य जन रुचि को ध्यान में रखकर ही यहाँ प्रस्तुत किया गया है। तो दोस्तों, ये थी शंकर भगवान से जुड़ी हुई श्रावण मास में उनकी की जाने वाली पूजा की विधि और उनकी कथा। उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छा लगा होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि इस तरह की और कहानियाँ आपके पास पहुँचती रहे। मिलते हैं दोस्तों फिर किसी अगली कहानी में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। व्यस्त रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।